दोस्तों, भारत भी उन देशों की सूची में शामिल होने वाला है जिनके पास स्टेल्थ तकनीकी वाले लड़ाकू विमान हैं। अमेरिका, रूस पहले ही स्टेल्थ लड़ाकू विमानों को हासिल कर चुके हैं। उधर चीन भी दावेदारी करता है कि उसके पास भी स्टेल्थ लड़ाकू विमान हैं। चीन का तो पता नहीं, लेकिन भारत भी स्टेल्थ तकनीकी से लैस विमानों के निर्माण पर तेजी से काम कर रहा है। भारत जिस स्टेल्थ लड़ाकू विमान को बना रहा है, इससे इतनी ताकत है कि ये किसी भी रडार को चकमा दे सकता है। भारत के इतिहास का यह सबसे ताकतवर और खतरनाक लड़ाकू विमान होने वाला है, जो जल्द ही भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाने वाला है। उधर हमेशा ही चीन और पाकिस्तान भारत में घुसपैठ करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में ये बहुत जरूरी हो जाता है कि भारत के पास भी ऐसा कोई फिफ्थ जनरेशन वाला लड़ाकू विमान हो जो वहीं पर दुश्मन को मारकर नष्ट कर सके। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि क्या भारत की टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो चुकी है कि भारत इन महाशक्तिशाली देशों के स्टेल्थ लड़ाकू विमानों की तुलना में ताकतवर लड़ाकू विमान निर्माण कर सके। तो आपको बता दें कि भारत भी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस फिफ्थ जनरेशन वाले Advanced Medium Combat Aircraft का निर्माण कर रहा है, जिसे AMCA नाम दिया गया है। उधर जैसे ही भारत ने ऐलान किया कि वो भी स्टेल्थ लड़ाकू विमान का निर्माण कर रहा है, तो इस खबर को पाकर दुनिया के देशों को विश्वास नहीं हुआ कि भारत भी ऐसा कर सकता है। वहीं भारत के AMCA को लेकर ये भी कहा गया कि भारत या तो इसे अधूरे में ही छोड़ देगा या फिर जब तक ये बनकर तैयार होगा तब तक दुनिया में सिक्स्थ जनरेशन वाले लड़ाकू विमान की एंट्री हो जाएगी। लेकिन जैसे ही AMCA विमान की खूबियों के बारे में डीआरडीओ ने खुलासा किया तो कई देशों में खलबली मच गई। डीआरडीओ के मुताबिक इसके डिजाइन का वर्क कंप्लीट कर लिया गया है और आने वाले सिर्फ दो सालों में इसकी टेस्टिंग भी शुरू की जाने वाली है। मसलन भारत के सामने दो दो दुश्मन देश हैं, सामरिक दृष्टि से पाकिस्तान भी कम नहीं है, वही चीन हमसे कहीं ज्यादा ताकतवर है। लिहाजा भारत को वक्त रहते अपने बाहुबल को मजबूत करने की जरूरत है। वहीं इसी कड़ी में AMCA का उद्देश्य है भारतीय वायुसेना को 5.5 जनरेशन वाले लड़ाकू विमानों से लैस किया जाए। उधर जब से भारत के डीआरडीओ ने AMCA लड़ाकू विमान की खासियत के बारे में खुलासा किया है, उसके बाद से ही अमेरिका की आंखों में AMCA विमान कील की तरीके से चुभता जा रहा है। दरअसल AMCA विमान की काबिलियत को देखकर कहा जाने लगा है कि भारत का यह विमान अमेरिका के एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान से ज्यादा शक्तिशाली और खतरनाक होने वाला है। लेकिन दोस्तों, इस बात पर इतनी आसानी से विश्वास करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है कि क्या भारत अमेरिका के सबसे ताकतवर लड़ाकू विमान को टक्कर दे सकता है। अमेरिका के एफ थर्टी फाइव और भारत के AMCA विमान की स्पीड की तुलना करें तो AMCA एफ थर्टी फाइव को पछाड़ देगा। दरअसल भारत के AMCA की स्पीड 2633 किलोमीटर पर आवर की होने वाली है, जबकि एफ थर्टी फाइव की अधिकतम स्पीड 2000 किलोमीटर पर आवर की है। वहीं रेंज के मामले में भी ये भारतीय लड़ाकू विमान एफ थर्टी फाइव से कहीं ज्यादा एडवांस होने वाला है। AMCA की रेंज 3240 किलोमीटर होने वाली है, जबकि अमेरिका का एफ थर्टी फाइव की रेंज 2800 किलोमीटर की है। उधर AMCA की कॉम्बैट रेंज 1620।
20 किलोमीटर होगी, जबकि एफ थर्टी फाइव की कॉम्बैट रेंज बारह सौ उनतालीस किलोमीटर है। वहीं दोनों लड़ाकू विमानों की साइज के मुताबिक तुलना करें तो भारतीय लड़ाकू विमान सत्तावन पॉइंट नौ फीट लंबा होगा, जब जबकि एफ थर्टी फाइव छोटा है और सिर्फ इक्यावन पॉइंट चार फीट लंबा है। AMCA एफ थर्टी फाइव से सिर्फ एक क्षेत्र में पीछे है, वो है ईंधन। दरअसल बताया जा रहा है AMCA विमान में पैंसठ सौ किलो के ईंधन भरे जा सकेंगे, जबकि एफ थर्टी फाइव में आठ हजार किलोग्राम तक के ईंधन भरने की सुविधा दी गई है। वहीं जिस AMCA लड़ाकू विमान का निर्माण किया जा रहा है इसमें चौदह हार्ड पॉइंट दिए गए हैं। इसमें तेईस से तीस एम एम की गन लगी होगी। इसके अलावा रॉकेट पॉड होंगे जिसमें Astra mark one, mark two, mark three M G BrahMos मिसाइलों को फिट किया जाएगा। वहीं हवा से जमीन में मार करने वाली रुद्रम मिसाइल को भी इसमें लगाया जा सकता है। इन्हीं टेक्नोलॉजीज के दम पर भारत का AMCA अमेरिकी एफ थर्टी फाइव को पछाड़ देगा। लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या भारत का AMCA Fighter Jet अमेरिकी एफ थर्टी फाइव को पछाड़ पाएगा या फिर नहीं?
कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।